हर महीने की त्रयोदशी के दिन प्रदोष व्रत होता है। हर महीने दो बार त्रयोदशी तिथि आती है और उस दिन प्रदोष व्रत की तिथि होती है। प्रदोष व्रत भगवान भोलेनाथ को समर्पित होता है। तो मान्यता है कि प्रदोष व्रत व्रत करने से भगवान भोलेनाथ की पूर्ण कृपा प्राप्त होती है और शास्त्रों में प्रदोष व्रत का बहुत अधिक महत्व है। तो उसी के लिए आज ये वीडियो लेके आए हैं, जिसमें आपको प्रदोष व्रत की पूरी कथा भी सुनाएँगे, जिसका बहुत अधिक महत्व माना जाता है इस व्रता में। अगर आप व्रत रखते हैं या व्रत नहीं भी रखते हैं, तब भी ये कथा सुनने का बहुत अधिक महत्व है। सबसे पहले इस व्रत का महत्व बता देते हैं। अभी जो है नवंबर महीने में कल प्रदोष व्रत है, जो सोम प्रदोष व्रत है। आप सभी जानते हैं कि भगवान भोलेनाथ को ये व्रत जो है समर्पित है। तो अगर सोमवार के दिन ये व्रत आता है तो उसका बहुत अधिक महत्व होता है। ये व्रत हर महीने की त्रयोदशी तिथि को आता है तो ये अलग अलग तिथि को मतलब अलग अलग दिन आता है, जैसे सोमवार या मंगलवार, जिस दिन ये व्रत आता है उसी दिन का ये व्रत माना जाता है। जैसे सोमवार को आया तो सोम प्रदोष व्रत, शनिवार को आया तो शनि प्रदोष व्रत, अलग तिथि के लिए अलग होता है और अलग ही महत्व होता है। तो बहुत महत्व है कल इस व्रत का, जो सोमवार के दिन सोम प्रदोष व्रत आ रहा है। इस दिन व्रत रखने से भगवान भोलेनाथ की कृपा से रोग मुक्ति होती है, गृह क्लेश खत्म होते हैं, सुख समृद्धि होती है और मान्यता है कि सर्व मनोकामना पूर्ति ये व्रत है। तो आइए आगे बढ़ते हैं इस व्रत की कथा के बारे में, जिसका बहुत अधिक महत्व है कथा सुनने का, भगवान भोलेनाथ की ये प्रदोष व्रत की कथा। मान्यता है कि प्राचीन समय में एक पुजारी था, जिसकी एक पत्नी थी और एक पुत्र था। उस पुजारी की मृत्यु हो जाती है और उसकी पत्नी और उसके पुत्र है जो वो घोर कष्ट में होते हैं और पत्नी भिक्षा मांगकर अपना गुजारा करती थी, वह विधवा औरत। एक दिन विदर्भ देश के जो राजा थे उनकी मृत्यु हो जाती है और उनका राजकुमार जो है वो दर दर भटकने लगता है, क्योंकि राज्य पर किसी और का अधिकार हो जाता है। उस विधवा औरत को, पुजारी की विधवा औरत को वह राजकुमार पुत्र मिलता है और वह उसे अपने साथ घर ले आती है और अपने बेटे की तरह ही उसको भी घर में रखती है और दोनों बेटों को अपने बच्चों की तरह पालन पोषण करती है। एक दिन वह औरत पुजारी की जो पत्नी होती है वह शांडिल्य ऋषि के जो आश्रम में जाती है तो वहाँ पर प्रदोष व्रत की कथा सुनती है। शांडिल्य ऋषि प्रदोष व्रत की संपूर्ण विधि बताते हैं और उसका महत्व बताते हैं कि कितना अधिक महत्व है प्रदोष व्रत का। तो वो घर आकर प्रदोष व्रत करने लगती है हर महीने और भगवान शिव का पूर्ण जो है कथा और उनकी पूर्ण विधि पूजा की करने लगती है।
एक दिन उसके दोनों बच्चे, वो राजकुमार और उसका लड़का, जंगल में खेलने गए थे, क्योंकि वे हर रोज़ छोटे छोटे बच्चे खेलने जाते थे। उसका पुत्र तो घर आ गया, लेकिन वो राजकुमार घर नहीं आया, वह जंगल में ही रह गया। जंगल में कुछ गंधर्व कन्याएँ, लड़कियाँ खेल रही थी, वे उन्हीं को बातें करने लग गया और उनके साथ खेलने लग गया और देर को घर आया और दूसरे दिन फिर से वह जंगल में गया। तो जब दूसरे दिन वह उनके साथ खेलने जंगल में गया तो गंधर्व कन्याओं के जो पिता थे, वहाँ के राजा थे, उन्होंने उस राजकुमार को देखा और पहचान लिया कि ये विदर्भ देश के जो है राजा का बेटा राजकुमार धर्मगुप्त है। तो उन्होंने उस, उसको पहचान लिया और अपनी कन्या का विवाह उसके साथ करने का प्रस्ताव रखा। तो वह राजकुमार मान गया और उन दोनों का विवाह हो गया। और उस गंधर्व ने अपनी सेना के साथ, उस राजकुमार ने गंधर्व की सेना ली और उसके साथ जो है विदर्भ देश पर आक्रमण कर दिया और वह देश जीत लिया और वहाँ का राजा वो बन गया। जब वहाँ का राजा बन गया तो उस पुजारी की जो विधवा थी और उसके बेटा था, उनको बड़े ही आदर से अपने राज्य में बुलाया और अपने राजमहल में ही अपनी माँ की तरह रखा। और उसकी पत्नी ने, उसकी पत्नी थी जो अंशुमति, उसने इस सब का कारण पूछा तो उस राजकुमार ने प्रदोष व्रत की सारी महिमा सुनाई और बताया, ये प्रदोष व्रत ही इस सब का कारण है जो मुझे ये राजपाट दोबारा मिला, मेरी तुम्हारे साथ शादी हुई और ये माता पुजारन थी जो पुजारी की जो विधवा थी, उनको भी ये सब कुछ प्रदोष व्रत की महिमा से ही हुआ। प्रदोष व्रत से सभी प्रकार के रोग मुक्त होते हैं, रोग खत्म होते हैं, भगवान शिव की कृपा से सुख समृद्धि आती है, गृह क्लेश खत्म होते हैं और इस व्रत को शास्त्रों में सर्व मनोकामना पूर्ति व्रत माना गया है। प्रदोष का हम आपको काल बता देते हैं। प्रदोष काल जो होता है सूर्य अस्त से तरतालीस मिनट पहले का समय माना जाता है। मान्यता है कि जब सूर्य अस्त हो रहा होता है और जब सूर्य पूर्ण अस्त होने से रह जाता है, मतलब संध्या का ऐसा समय जब सूर्य अस्त होने वाला होता है, उससे पहले के समय को, जो दोपहर का समय भी नहीं होता और रात का समय भी नहीं होता, उस समय को प्रदोष काल माना जाता है। और उस काल में भगवान शिव की पूजा का प्रदोष व्रत वाले दिन बहुत अधिक महत्व होता है। तो ये थी प्रदोष व्रत की कथा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। कोई भी आपके सुझाव हो, प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जुड़े रहिए इसी तरह हमारे चैनल से, ताकि आपके पास भी आती रहे इसी तरह की नई नई वीडियोस। जय भोलेनाथ। अगर आपको कथा अच्छी लगी तो एक बार कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ ज़रूर लिखिएगा।